आपका स्वागत है machine learning सीरीज़ के फर्स्ट वीडियो में। इस सीरीज़ को आप देखोगे तो आपको कई सारे वीडियोस मिलेंगे जो कि आपका ज्ञानवर्धन करेंगे machine learning के बारे में। चाहे आप स्टूडेंट हो या फिर आईटी प्रोफेशनल हो या फिर ए I am L में अपना करियर बनाना चाहते हो, तो ये सीरीज़ आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगी, क्योंकि मैंने इस सीरीज़ में सारे ए I am L के कंटेंट्स को सम्मिलित किया है, तो निश्चित रूप से ये सीरीज़ आपके लिए उपयोगी साबित होने वाली है। सबसे पहले हम देखते हैं कि machine learning है क्या। Machine learning मीन्स मशीन सीखती है, और सीखती कहाँ से है? जो भी हम डेटा प्रोवाइड करते हैं उस डेटा को रीड करके मशीन सीखती है। एक ट्रेनिंग हमें प्रोवाइड करनी होती है with the accurate data. Artificial intelligence means एक कृत्रिम बुद्धिमत्ता। हम चाहते हैं कि एक मशीन उसी तरह से काम करे या उसी तरह से सोचे जैसे एक इंसान सोचता है। Just like a car without a driver, car को ड्राइव करता है एक सॉफ्टवेयर, तो वो हो गया artificial intelligence. उसी का एक सबसेट है machine learning. एआई के लिए हमें machine learning को यूज़ करना पड़ता है। साथ में डीप लर्निंग भी होता है, जो डेफिनेटली मैं आपको बताने वाला हूँ अपनी आगे आने वाली सीरीज़ में। तो ये होता है machine learning. इसका यूज़ कैसे है, जैसे कि इमेज को रिकॉग्नाइज करना है या गूगल पे हम जो भी सर्च करते हैं तो ऑटोमेटिक वो नेक्स्ट वर्ड डिटेक्ट करता है। जैसे कि वर्किंग फ्रॉम होम में लिखता हूँ तो होम यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाता है, या डाउन द लाइन हमें और भी वर्ड्स मिलेंगे। एंड स्पाम ईमेल डिटेक्शन में कि जो ईमेल हमें रिसीव हुआ है वो स्पाम है कि नहीं। ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट में यदि आप जब भी कोई चैट करते हो किसी से, किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे या फिर आपस में डिस्कस करते हो, तो उसी वर्ड को आपका मोबाइल कैप्चर करता है और उसी वर्ड से रिलेटेड एडवर्टाइजमेंट आपको अपने मोबाइल पे डिस्प्ले होना शुरू हो जाते हैं। जैसे कि फेसबुक पे या फिर जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में, उस पर आपको वो एडवर्टाइज आपको दिखना शुरू हो जाता है। तो अभी हम समझने वाले हैं कि machine learning एक्चुअली किस तरह से डेटा को रीड करती है। जस्ट लाइक एक एग्जांपल है जिसमें एक मेपल लीव को मैंने यहाँ पे दिखाया है। मशीन को हमें बताना है कि ये एक मेपल लीव है, और इसी तरह से बहुत सारे पैटर्न हम इसको दिखा सकते हैं, जस्ट लाइक एक bunch of the maple leaves. तो अभी मशीन ने सीख लिया कि अच्छा इस तरह की जो पत्ती होती है वो मेपल, मेपल ट्री की पत्ती है। अभी हम उसको मेपल ट्री दिखाते हैं और पूछते हैं कि ये जो ट्री है वो किसका है। तो मशीन इजीली आइडेंटिफाई कर लेती है कि ये एक मेपल ट्री है। सपोज़ कीजिए कि हम यहाँ पे एक डिफरेंट ट्री दिखाते हैं, तो इस केस में मशीन इसको ना कर देगी, या फिर हो सकता है कि ये बोले कि ये मेपल ट्री है।
लेकिन जो आउटपुट हमें मिला है वो रॉन्ग है। तो Machine learning में एरर्स भी हो सकती है। आपको यदि Machine learning को ट्रेन करना है तो बिल्कुल एरर का भी आपको ध्यान रखना है। तो एरर जितना मिनिमम होगा Machine learning मॉडल उतना ही परफेक्टली काम करेगा। तो ये तो एक अनस्ट्रक्चर्ड डेटा हो गया। तो यहाँ पर डेफिनेटली अभी भी आप समझना चाह रहे होंगे कि Machine learning किस तरह से काम कर रही है। तो एक और सिंपल सा एग्जांपल मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। वेट जिस तरह से बढ़ता है तो प्राइस भी उस तरह से बढ़ते चले जाते हैं। ये एक टेबल है मेरे पास, इसको मैंने एक ड्रॉ कर लिया एक ग्राफ में। इंटरसेक्ट पॉइंट को मैंने रेड बुलेट से मार्क कर दिया है। जस्ट लाइक ट्वेंटी के जी है तो चार सौ रुपये as per the available data. अभी मैं क्या करता हूँ कि इन सारे पॉइंट्स को मिला देता हूँ, इनको एक लाइन ड्रॉ करता हूँ जीरो से जो शुरू होती है तो ये लाइन मिल जाती है। अब आप अपनी Machine learning मॉडल को बोलिए कि जो भी अवेलेबल डेटा है उसके बेस पे बताएँ कि यदि डेटा में मैं 25 और ऐड करता हूँ 25 के जी तो आउटपुट क्या होगा। तो अभी आप सिंपल सा यदि मैं देखना चाहूँ इसके अकॉर्डिंग, लाइन के अकॉर्डिंग, लाइन बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है। 25 वेट के केस में यदि वेट 25 है तो मैं एक लाइन यहाँ से यहाँ तक ड्रॉ करता हूँ और इसको जहाँ पे इंटरसेक्ट करता है वहीं से यदि मैं प्राइस की तरफ मूव करता हूँ इंटरसेक्ट पॉइंट से प्राइस की तरफ, तो मुझे मिल जाता है five hundred rupees, just like this. इसको मैं रेड बुलेट से मार्क करता हूँ। तो एक सिंपल अप्रोच है हमारे पास, लेकिन ये देखोगे तो आप इक्वेशन है, इक्वेशन ही है y equals to m x plus b, इसको बोलते हैं लीनियर इक्वेशन। यदि यहाँ पे टेबल चेंज हो जाती है, अभी मेरे जो इंटरसेक्ट पॉइंट है डिफरेंट डिफरेंट है, तो Machine learning मॉडल क्या करता है, एक लाइन वो लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करता है जिससे कि मैक्सिमम पॉइंट्स कवर हो सके। यदि मैं यहाँ से जीरो से एक दिन लाइन ड्रॉ करता हूँ तो दो पॉइंट्स तो मैं मिला सकता हूँ, लेकिन दो पॉइंट्स मेरे दूर हो जाते हैं। तो मुझे ऐसी लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी जो कि बिल्कुल सारे पॉइंट्स के नज़दीक हो, इस तरह की लाइन। तो ये सारे पॉइंट्स के नज़दीक लाइन है, इससे और बेटर हो सकती थी, तो उसको हम बोलते हैं बेस्ट फिट लाइन। तो इस केस में हमारा जो इक्वेशन है क्या रहेगा वो मैं आगे आने वाले वीडियोस में आपको बताऊंगा कि, कि किस तरह से डिफरेंट एल्गोरिदम्स काम करती है Machine learning मॉडल में। नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा types of the machine learning. तो अभी इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.